हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे welcome है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ugc net Urdu से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके आंसर्स। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इस सीरीज़ के पिछले तमाम वीडियोस को वॉच करना चाहते हैं तो इस वीडियो के कॉर्नर पे आप जाएंगे, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सीधे वहां प्लेलिस्ट में एंटर कर जाएंगे और इस सीरीज़ के पिछले तमाम वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। इसी के साथ साथ में अगर आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Telegram channel का लिंक मिल जाएगा और वहां से सीधे आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज के इस इंपॉर्टेंट क्लास में हमारा पहला क्वेश्चन है, ज़ैल में दिए गए बयानात को गौर से पढ़िए और सही बयानात को निशानज़द कीजिए। ऑप्शन ए आपके पास में है वस्ती हिंद आर्याई 500 क़ब्ल मसीह से 1000 ईस्वी तक का ज़माना है। आपको देखना क्या ये सही है। बी दिया गया कदीम हिंद आर्याई 1000 क़ब्ल मसीह से 500 क़ब्ल मसीह का ज़माना है। सी आपके पास में जदीद हिंद आर्याई 1000 ईस्वी से 2000 ईस्वी तक का ज़माना है। और डी है कदीम हिंद आर्याई 1500 क़ब्ल मसीह से 500 क़ब्ल मसीह का ज़माना है। तो यहाँ पे जो ज़ुमरे सही हैं अगर हम उनकी बात करें तो यहाँ पे ए ये ज़ुमरा सही है और साथ साथ में डी सही है, बी भी गलत है और सी भी गलत है। तो अगर हम बात करें कि ए और डी किस में दिया गया है तो वो है ऑप्शन बी। तो इस लिहाज से हमारा जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अब हम बात कर लेते हैं कि इनमें जो एक गलत दिया गया है और वो है जदीद हिंद आर्याई। कदीम हिंद आर्याई को बी में गलत दिया गया था तो डी में उसी को सही भी कर दिया गया है। तो जदीद हिंद आर्याई का ज़माना क्या है? जदीद हिंद आर्याई का ज़माना क्या है? 1000 ईस्वी से ता ज़माने हाल, 1000 ईस्वी से ता ज़माने हाल। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, सौदा ने अपने दाखिले निसाब कसीदे हुआ जब कुफ्र साबित हो तमाए मुसलमानी में किस फारसी कसीदा गो के कसीदा से इस्तिफ़ादा किया है? ऑप्शन आपके पास में रूमी, उर्फ़ी, अनवरी, खाकानी। तो बताइएगा इस सही, इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी खाकानी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लिया करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, किस मसनवी का नाम उसके दो किरदारों के नाम पर रखा गया है? ऑप्शन आपके पास में गुलशन इश्क, बुकेट कहानी, सहरुल बयान, कदम राव पदम राव। तो आप बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। हर क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना है, पहला काम तो यही आपको करना है, उसके बाद उस सवाल का सही जवाब क्या होगा उसे आपको मार्क करना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कदम राव पदम राव। गुलशन इश्क किसकी मसनवी है? नुसरती की। बुकेट कहानी किसकी मसनवी है? अफजल पानीपति की। सहरुल बयान किसकी मसनवी है? मीर हसन की। कदम राव पदम राव किसकी मसनवी है? निज़ामी बेदरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे देखेंगे ज़ैल में चंद नज़्म व शुअरा के तखल्लुस और उनके असल नाम दिए गए हैं। तखल्लुस के एतबार से नाम शामिल कीजिए, यानी तखल्लुस भी दिया गया और साथ साथ उनके असल नाम दिए गए हैं, आपको क्रॉस मैच करना है। तो इस तरह के सवाल को सॉल्व करने में मैं एक चीज़ बार बार आपसे कहता हूँ, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप सॉल्व करें। जैसे यहाँ पे आपको दिया गया है जोश ए में, और आपको मैच करना है कि जोश का असल नाम क्या। अगर आपको इसमें क्लियरिटी है, जैसे मुझे पता है कि जोश का असल नाम क्या, शब्बीर हसन। अब सीधे आप ऑप्शन पे आ जाएं कि ए का तीसरा किस में दिया गया, तो आप देख रहे हैं कि ए का तीसरा ना तो ऑप्शन ए में है, ना ही सी में है, ना तो डी में, सिर्फ बी में। तो हमारा जवाब यही हो जाएगा बी। आगे हमको रीड करने की ज़रूरत ही नहीं है। इस तरह से कई बार एग्जाम में आप आसानी के साथ में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और अपना वक्त भी बचा सकते हैं। अब हम बी भी मैच कर लेते हैं। मीरा जी का असल नाम क्या है? मोहम्मद सनाउल्लाह डार। फैज़ का असल नाम क्या है? फैज़ अहमद। अख्तरुल ईमान का असल नाम क्या है? मोहम्मद अख्तरुल ईमान। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, फ़ारसी में बोस्तान ख़याल कितनी जिल्दों पर मुश्तमिल है? फ़ारसी में बोस्तान ख़याल कितनी जिल्दों पर मुश्तमिल है? बोस्तान ख़याल किसकी तसनीफ़ है? मीर मोहम्मद तकी ख़याल। बोस्तान ख़याल किसकी तसनीफ़ है? तो ये भी नोट कर लीजिएगा, मीर मोहम्मद तकी ख़याल। अब यहाँ पे एक चीज़ और हम बात करेंगे कि फ़ारसी में जो बोस्तान ख़याल है कितनी जिल्दों पर है, तो आप मार्क कर लीजिएगा ऑप्शन बी यानी पंद्रह जिल्दों पर मुश्तमिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे सामने दिया गया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन को बहुत ही केयरफुली आपको रीड करना है, फिर ऑप्शन पे जाकर के जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया वैसे इसको भी आप सॉल्व करेंगे। अगर हम क्वेश्चन को रीड करें तो यहाँ पे दिया गया अफसानी मजमू के एतबार से पहली इशाअत के सन जोड़िए। वारदात, ठंडा गोश्त, हम वहशी हैं, अपने दुख मुझे दो, चोटें। वारदात ये मुंशी प्रेमचंद का अफसानी मजमुआ है। इसकी सन इशाअत क्या है तो मैं आपको बता दूं, वारदात की सन इशाअत है उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी। अब सीधे आप ऑप्शन में आ जाइएगा कि ए का चौथा किस में दिया गया है, ना ही ए में दिया गया है और ना ही बी बी में दिया गया है। बी में दिया गया है, सी में है और डी में। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सिर्फ ए एलिमिनेट हुआ। अब हम बढ़ते हैं बी की तरफ। बी में देखिए दिया है इसमें ठंडा गोश्त। ठंडा गोश्त किसका अफसानी मजमुआ है? साद हसन मंटू का, और इसकी सन इशाअत है उन्नीस सौ पचास ईस्वी। ठंडा गोश्त की सन इशाअत क्या? उन्नीस सौ पचास ईस्वी। अब आप देखेंगे कि बी का तीसरा किस में दिया गया, तो बी का तीसरा जो है बी में है और साथ साथ में डी में भी है। अब हम सी को भी रीड करते हैं। हम वहशी हैं किसका अफसानी मजमुआ? कृष्णचंद्र का। हम वहशी हैं किसका अफसानी मजमुआ? कृष्णचंद्र का। इसकी सन इशाअत उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी। अब हमें देखना है कि ए का ए का चौथा, बी का तीसरा और सी का पहला किस ऑप्शन में दिया गया, तो वो सिर्फ है ऑप्शन डी में। आगे हमें रीड करने की ज़रूरत ही नहीं है।
आगे भी हम मैच कर लेते हैं, अपने दुख मुझे दो, अपने दुख मुझे दो, ये राजेंद्र सिंह मुझे दे दो, राजेंद्र सिंह बेदी का अफसानी मजमुआ है, राजेंद्र सिंह बेदी का अफसानवी मजमुआ है और इसकी सन इशाअत है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। चोटें जो है ये अस्मत चुग़ताई का अफसानी मजमुआ है और इसकी सन इशाअत है उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल में यहाँ पर डिस्कस कर दी है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, ख़त लिखेंगे गर्च मतलब कुछ ना हो, हम तो आशिक हैं तुम्हारे नाम के। दर्ज बाला शेर किस मजमून में इस्तेमाल हुआ है? ऑप्शन आपके पास में चीनी शायर, साइकिल की सवारी, गालिब जदीद शोरा की महफिल में, जुनून लतीफ़ा। तो आप बताइएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी गालिब जदीद शोरा की महफिल में। गालिब जदीद शोरा की महफिल में ये किसका इंशाइया है? तो नोट कर लीजिएगा कन्हैया लाल कपूर। इसी के साथ साथ में ऑप्शन ए में दिया गया चीनी शायर, ये भी कन्हैया लाल कपूर का इंशाइया है। साइकिल की सवारी किसका इंशाइया है? नोट कर लीजिएगा पतरस बुखारी। जुनून लतीफ़ा किसका इंशाइया है? इसे भी आप नोट कर लीजिएगा, जुनून लतीफ़ा मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, किस इदारे को मदरसा गाजीउद्दीन हैदर की तौसी कहा जाता है? Fort William College, Aligarh College, Delhi College, Darut Tarjuma Usmania. तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी दिल्ली कॉलेज। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी दिल्ली कॉलेज। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, सर झुकाकर नाक रगड़ता हूँ उस बनाने वाले के सामने जिसने हम सबको बनाया और बात की बात में होकर दिखाया जिसका भेद किसी ने ना पाया। मुंदरजा बाला इबारत किस दास्तान से माखूज है? ऑप्शन आपके पास में सबरस, रानी केतकी की कहानी, करबल कथा, बागो बहार। तो बताएंगे आप सब लोग इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी रानी केतकी की कहानी। रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी किससे की है? तो आप नोट कर लीजिएगा इंशाउल्लाह खान शाह। सबरस मुल्ला वजी की एक तमसीली दास्तान है। करबल कथा फजल अली खां फजली की दास्तान है। बाग़ बहार मीर अमन देहलवी की दास्तान है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ज़ैल में ज़मानी एतबार से अफसाना निगारों की सही तरतीब की निशानदही कीजिए। ऑप्शन आप देख रहे हैं, ए में है मंटो, कृष्णचंद्र, सुहैल अजीमाबादी, जीलानी बानो। बी में दिया गया है कृष्णचंद्र, सुहैल अजीमाबादी, मंटू, जीलानी बानो। सी है सुहैल अजीमाबादी, मंटू, कृष्णचंद्र, जीलानी बानो। इसी प्रकार से डी है मंटू, सुहैल अजीमाबादी, कृष्णचंद्र, जीलानी बानो। तो मैं सबसे पहले इनकी सन पैदाइश आपको बता देता हूँ, उससे आप आसानी के साथ में सही तरतीब की निशानदही कर सकते हैं। तो जहाँ तक सवाल है मंटो की, तो आपकी पैदाइश हुई है उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। कब हुई है? उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। कृष्णचंद्र की पैदाइश है उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में और सुहैल अजीमाबादी की पैदाइश है उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में।
और जिलानी बानो की पैदाइश है 1936 ईस्वी में। तो अब इस हिसाब से आप देखेंगे तो सुहेल अजीमाबादी पहले, उसके बाद में मंटू, उसके बाद में कृष्णचंद्र और सबसे लास्ट में जिलानी बानो। तो इस लिहाज से हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी सुहेल अजीमाबाद की पैदाइश है, सुहेल अजीमाबाद की पैदाइश है 1911, मंटू की 1912, कृष्णचंद्र की 1914 और जिलानी बानो की 1936 ईस्वी। इस तरह से आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हमने ugc net Urdu के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके आंसर डिस्कस किए हैं। उम्मीद करता हूं कि सभी क्वेश्चंस आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे। Thank you so much for watching this video.